Kapil Sharma Ginni Chatrath की प्यारी सी लव स्टोरी। Kapil Sharma comedy की दुनिया में एक जाना माना नाम बन चुके हैं। हालांकि उन्होंने कामयाबी की सीढ़ियों पर चढ़ने के लिए काफ़ी मेहनत की है और उनकी पत्नी गिन्नी ने उनका काफ़ी साथ दिया है। कपिल शर्मा और गिन्नी कॉलेज फ्रेंड्स थे। गिन्नी कपिल से चार साल जूनियर छात्रा थी। साथ ही दोनों एक थिएटर का भी हिस्सा हुआ करते थे। यही नहीं, गिन्नी कपिल की असिस्टेंट भी रह चुकी हैं। द मेन पत्रिका संग बातचीत में कपिल शर्मा ने गिन्नी के बारे में बताया था कि वो मेरी बहुत अच्छी छात्रा थीं। वो नाटकों और अभिनय में अच्छी थीं, इसलिए मैंने उन्हें अपना असिस्टेंट बना लिया था। कॉलेज और थिएटर में एक साथ समय बिताते बिताते गिन्नी को कपिल शर्मा से प्यार हो गया था। हालांकि कपिल शर्मा ने गिन्नी संग जीवन भर साथ निभाने से मना कर दिया था क्योंकि वह काफ़ी अमीर थीं। कॉमेडियन ने एक इंटरव्यू में बताया था कि उन्होंने गिन्नी से कहा था, आप जिस कार से आती हैं उसकी कीमत मेरे पूरे परिवार की कीमत से कहीं अधिक है, इसलिए ये हमारे बीच संभव नहीं होगा। हालांकि गिन्नी ने कपिल को उनके बैकग्राउंड से नहीं बल्कि उनसे प्यार किया था। उन्होंने अपने रिश्ते को समय दिया और तब तक का इंतज़ार किया जब तक कपिल ने अपना नाम नहीं कमा लिया। गिन्नी के पिता कपिल को पसंद नहीं करते थे, लेकिन the great Indian laughter challenge show को जीतने के बाद कपिल अपने ससुर के करीब आ गए थे। कपिल ने कहा था, पापा जी पिघल गए और उन्हें लगा कि बंदा ठीक है। कपिल शर्मा ने 12 दिसंबर 2018 को अपनी गर्लफ्रेंड ginni chatrath के साथ धूमधाम से शादी रचा ली थी। कपल के अब दो बच्चे हैं जिनके नाम अनायरा और त्रिशान है। कपिल एक बेहद प्यारे पति और पिता है।